नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार ने lockdown me salary से रिलेटेड disaster management act 2005 के तहत सभी कंपनी, सभी छोटे बड़े उद्योग, किसी भी तरह की कंपनी हो, सभी मालिकों को ये आदेश पारित किया था कि वो अपने कर्मचारी की किसी भी तरह से सैलरी में डिडक्शन न करे और आने वाली अगले महीने की ड्यू डेट से पहले पूरी सैलरी उनके अकाउंट में क्रेडिट करे। लेकिन कल ही सुप्रीम कोर्ट में एक PIL दाखिल किया गया है disaster management act 2005 के अगेंस्ट और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स द्वारा सैलरी से रिलेटेड जो ऑर्डर पास किया है। आज इस वीडियो में पूरा कवर करेंगे कि किस कंपनी ने सुप्रीम कोर्ट में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को चुनौती दी है और उसके अंदर क्या क्या पॉइंट डिस्कस किया गया है। तो प्लीज वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा ताकि हर पॉइंट आपको कवर हो जाए। चलिए दोस्तों, आज कुछ नया सीखते हैं। नागरिका एक्सपोर्ट लिमिटेड जो इस्टेब्लिश हुई थी 1953 में, एक बहुत बड़ी एक्सपोर्ट कंपनी है। इन्होंने कल ही सुप्रीम कोर्ट में एक PIL दाखिल की है और जिसमें सबसे फर्स्ट पॉइंट मेंशन करते हैं कि लॉकडाउन में हमें लगभग 1.5 करोड़ रुपए का लॉस हुआ है, तो हम अपने एम्प्लॉय को 100% सैलरी कैसे दे सकते हैं। दूसरे पॉइंट पर मेंशन करते क्या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट को ऐसी कोई पावर है कि वो प्राइवेट कंपनी को ये निर्देश दे सके कि लॉकडाउन में उनको 100% सैलरी देनी है। तीसरे नंबर पॉइंट पर PIL में मेंशन है कि आगे लॉकडाउन बढ़ने की वजह से हमें 1.5 करोड़ रुपए का और ज्यादा नुकसान होने की संभावना है और लॉकडाउन और ऐसे ही चलता रहे तो हमारी कंपनी बंद हो सकती है। PIL में यह भी मेंशन किया गया है कि जो MHA और महाराष्ट्र सरकार ने जो ऑर्डर पास किया है ये पूर्णतः इलीगल है और जो आर्टिकल है 14 और 19 का उल्लंघन करता है। यानी डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के दौरान जो भी आप लोगों को सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो ऑर्डर पास किया सैलरी से रिलेटेड, ये पूरी तरह से इलीगल है, इनका कोई भी कानूनी रूप नहीं है और आर्टिकल 14 और 15 है उनका पूरी तरह से उल्लंघन करते हैं। कंपनी आगे मेंशन करती है कि जब तक इस PIL का सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई फैसला नहीं आ जाता तब तक हम अपने एम्प्लॉय को 50% सैलरी देंगे। और साथ में इसमें कंपनी मेंशन करती है कि अगर हम अपने एम्प्लॉय को पूर्ण रूप से यानी 100% सैलरी देते हैं तो हम बिल्कुल पूरी तरह से कंगाल हो जाएंगे और कंपनी बंद हो जाएगी। अगर कंपनी बंद हो गई तो जितने भी कर्मचारी इसमें काम करने वाले हैं वो अपनी रोजी रोटी से हाथ धो बैठेंगे। PIL में यह भी मेंशन किया गया है कि जो disaster management act and national executive committee है वो सेक्शन 7 और सेक्शन 10 के तहत बनाई गई है। तो जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि जो प्राइवेट कंपनियों को फोर्स करे या प्राइवेट कंपनी को आदेश दे कि लॉकडाउन के दौरान उस कंपनी को अपने एम्प्लॉय को 100% सैलरी देनी है, पूरी सैलरी देनी है, यानी डीएमए के अंदर ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है। एट्थ पॉइंट में पीआईएल में कहा गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सबको आदेश दे दिया, सभी प्राइवेट कंपनी सभी को आदेश दे दिया कि वो अपने एम्प्लॉयर का 100% सैलरी दे। क्या सच में यह पॉसिबल है? MHA को और महाराष्ट्र सरकार को यह जरूर सोचना चाहिए कि उन्होंने आदेश तो पारित कर दिया, क्या यह रियलिटी में यानी ऑन ग्राउंड क्या ये फिजिबल हो पाएगा? नेक्स्ट पॉइंट में कंपनी लिखती है कि हमें कुछ भी क्लैरिफाई नहीं है कि जो ये सैलरी है ये सभी एम्प्लॉय के लिए बोला गया है या जो माइग्रेंट है इसके लिए बोला गया है। MHA का ये ऐसा कोई भी क्लियर आदेश नहीं है। तो प्लीज MHA या सेंट्रल गवर्नमेंट हमें बताने की जरा कोशिश करे कि जो ये आर्डर पास हुआ है ये किससे रिलेटेड है और किसको पूर्ण रूप से सैलरी दी है। आगे इसमें मेंशन है कि जो भारत सरकार या MHA ने आर्डर तो पास कर दिया, लेकिन जो एम्प्लॉयर है उनकी फाइनेंशियल कंडीशन को नहीं देखा। विदाउट एम्प्लॉयर के बिना सोचे समझे उसकी फाइनेंशियल कंडीशन को देखते हुए MHA ने सीधा आर्डर पास कर दिया कि सभी एम्प्लॉयर को अपने कर्मचारियों को पूर्ण रूप से 100% सैलरी देनी है, यानी उसके अंदर कोई भी डिडक्शन नहीं करना है। तो ये मेन पॉइंट थे PIL के अंदर जो मेंशन किए गए हैं। अब रिजल्ट अब ज्यादा दोस्तों बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर क्या फैसला देती है। अब बहुत सारे कर्मचारियों की जो सैलरी है वो डिपेंड करेगी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर। अगर सुप्रीम कोर्ट फेवर में देती है तो हो सकता है कि आपकी सैलरी मिल जाए, और लेकिन मेरे को लगता है कि इसके अंदर डीएमए के अंदर भी मैंने आपको बताया था, ईपीए एक्ट है जो उसमें मैंने बताया था, या इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है, सैलरी से रिलेटेड इसमें कोई भी जो लीगल बैकग्राउंड है वो नहीं है। तो हो सकता है कि जितने भी एम्प्लॉय की सैलरी रुकी हुई है उनमें डिडक्शन हो सके, या अगर सुप्रीम कोर्ट अपना कोई अलग से वर्डिक्ट देते हैं तो वो फैसला बहुत ही जल्दी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट इसके ऊपर आ जाएगा मैं तुरंत आपको यूट्यूब के ऊपर बता दूंगा कि सुप्रीम कोर्ट ने हमारे इस फैसले में क्या रिजल्ट दिया है। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, वीडियो के बारे में कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, और इसी तरह से नॉलेजेबल टॉपिक पर वीडियो पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों अगले वीडियो के लिए तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।